हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं अजय गुप्ता और आप देख रहे हैं मेरा channel Ajay Gupta Edupoint. Student, हम केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर टू पढ़ रहे हैं जिसका नाम है carbon and its compounds for class tenth. तो उससे पहले स्टूडेंट मैंने केमिस्ट्री का पहला chapter chemical reaction and equations पढ़ा दिया है। तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हो केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस के वीडियो देखने में, तो उनके लिए मैं क्या करूँगा, इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे मैं प्लेलिस्ट लगा दूंगा chemical reaction and equation chapter की। तो आप उस प्लेलिस्ट को प्ले करके केमिस्ट्री के पहले चैप्टर के सारे वीडियोस देख सकते हो। और जो भी student carbon and compound chapter पे प्रीवियस चार वीडियो देखना चाहते हैं इससे पहले के वाले, तो उनके लिए मैं क्या करूँगा कि आई बटन में प्रीवियस चार वीडियो का लिंक डाल दूंगा, तो आप उस लिंक पे क्लिक करके भी प्रीवियस चार वीडियोस देख सकते हो। तो जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं या मेरा चैनल वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का वीडियो नंबर है सेवन। तो आज का जो टॉपिक है स्टूडेंट वो है Cyclic Hydrocarbons, जिनको हम क्लोज चेन भी कहते हैं या रिंग भी कहते हैं। The hydrocarbons in which the carbon atoms are arranged in the form of a ring are known as cyclic hydrocarbon. तो Cyclic Hydrocarbon स्टूडेंट ऐसे हाइड्रोकार्बन होते हैं जिनमें कार्बन एटम जो होते हैं वो एक रिंग की शेप में या रिंग की फॉर्म में अरेंज होते हैं, उन्हें हम Cyclic Hydrocarbon कहते हैं। They may also be saturated और अनसैचुरेटेड। वो जो Cyclic Hydrocarbons है वो सैचुरेटेड भी हो सकते हैं और अनसैचुरेटेड भी हो सकते हैं। The saturated cyclic hydrocarbons are known as cycloalkanes, while the unsaturated hydrocarbons are classified as cycloalkenes and cycloalkynes. जो सैचुरेटेड वाले स्टूडेंट Cyclic Hydrocarbons उन्हें हम Cycloalkane कहते हैं। जो अनसैचुरेटेड वाले हैं उनमें दो टाइप्स आती है, एक साइक्लोएल्कीन आती है, दूसरा साइक्लोएल्काइन्स आती है। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं Cycloalkanes की। तो cycloalkanes are the saturated cyclic hydrocarbons containing only single bond between the carbon atom. तो Cycloalkanes क्या है? सैचुरेटेड Cyclic Hydrocarbon है जिनमें क्या होता है, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। सिर्फ ये है कि जो कार्बन एटम्स होते हैं वो रिंग की फॉर्म में अरेंज होते हैं। तो जो इनका जनरल फार्मूला है साइक्लोएल्केन का वो होता है C N H two N. तो ये फार्मूला स्टूडेंट सेम है जैसा कि हमने एल्कीन में पढ़ा था, बट वहाँ पे क्या था, एन जो था टू से स्टार्ट था, जबकि साइक्लोएल्केन के केस में एन जो है वो थ्री से स्टार्ट है, three four five so on. तो फॉर एग्जांपल में सबसे पहले अगर एन की वैल्यू हम थ्री लेंगे तो वो जो कंपाउंड बनेगा उसका नाम बनेगा साइक्लोप्रोपेन।
और अगर एन की वैल्यू फोर डालेंगे तो बनेगा साइक्लोब्यूटेन। तो अगर एन की वैल्यू फाइव डाल देंगे वो बन जाएगा साइक्लोपेंटेन। तो स्टूडेंट राइट साइड पे आप डाय, जो डायग्राम देख रहे हो, जो स्ट्रक्चर देख रहे हो, वो मैंने साइक्लोहेक्सेन का बनाया हुआ है। इसी तरह से आप साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोपेंटेन का आप खुद ड्रॉ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो स्ट्रक्चर दिया है वो साइक्लोहेक्सेन का दिया है, जिसका जो स्ट्रक्चर फार्मूला या मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो है सी सिक्स एच ट्वेल्व, क्योंकि हेक्सेन का नंबर सिक्स होता है, उसमें एन की वैल्यू सिक्स डालो तो एच जो है वो ट्वेल्व हो जाएंगे ऊपर जनरल फार्मूला में। तो इसमें क्या करना है आपने, हमारे पास सी जो है वो सिक्स है, सिक्स कार्बन एटम, उनको हमने जैसे मैथ में हम हेक्सागन फिगर बनाते हैं वैसे अरेंज कर देने हैं। और हर कार्बन एटम को क्या होगा, दो दो हाइड्रोजन एटम मिलेंगे। तो इसी तरह से स्टूडेंट आप बाकी स्ट्रक्चर भी खुद ड्रॉ कर सकते हो। साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन और साइक्लोपेंटेन का आप स्ट्रक्चर खुद ड्रॉ कर सकते हो, इसी तरीके से होगा वो भी। अब बात करते हैं स्टूडेंट बी पार्ट साइक्लोएल्कीन की। Cycloalkene are the unsaturated cyclic hydrocarbon containing at least one double bond. तो साइक्लोएल्कीन क्या है स्टूडेंट, अनसैचुरेटेड Cyclic Hydrocarbons है जिनमें कम से कम क्या होगा कि एक डबल बॉन्ड होगा। For example cyclopropane, cyclobutene, cyclopentene. तो यहाँ पे स्टूडेंट जो मैंने स्ट्रक्चर दिया है वो साइक्लोप्रोपीन का मैंने स्ट्रक्चर बनाया है और जिसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो है सी थ्री एच फोर। प्रोपीन में स्टूडेंट प्रोपीन का नंबर तीन होता है, पहला नंबर होता है मीथेन का, दूसरा इथेन का, तीसरा प्रोपेन का, चौथा ब्यूटेन का, पांचवा पेंटेन का, सिक्स जो है वो हेक्सेन का नंबर होता है। तो प्रोपेन या प्रोपीन का नंबर थ्री है, इसमें थ्री कार्बन एटम होंगे और इसमें हाइड्रोजन जो है वो चार होंगे। इसका जो फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा सी एन एच टू एन। चलो हमारे पास जो स्ट्रक्चर दिया हुआ है इसमें वो मैंने साइक्लोप्रोपीन का लिया हुआ है, इसमें कार्बन तीन है, हाइड्रोजन चार है और एक जो है वो डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो ये आप देख रहे हो स्ट्रक्चर देखो, एक कार्बन एटम ऊपर है, एक नीचे है और एक राइट साइड पे। तो ये हमारे आगे तीन कार्बन एटम। अब हमारे पास हाइड्रोजन कितने, चार। तो पहले वाले कार्बन को एक हाइड्रोजन जाएगा, दूसरे को भी एक जाएगा और तीसरे वाले को दो हाइड्रोजन जाएंगे। अब कार्बन एटम क्या करता है, चार बॉन्ड पूरे करता है, उसमें एक डबल बॉन्ड भी लगाना है। तो यहाँ पे जो कार्बन के साथ एक एच एक एच लगा, वहाँ पे हमारा डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो ये हमारा स्ट्रक्चर बन गया साइक्लोप्रोपीन का। इसी तरह से आप साइक्लोब्यूटीन और साइक्लोपेंटीन का स्ट्रक्चर भी बना सकते हो। ब्यूटीन के लिए जो स्ट्रक्चर होगा वो चारों carbon atom in the form of a square आ जाएंगे और साइक्लोपेंटेन में उनका जो स्ट्रक्चर होगा वो जैसे मैथ्स में पेंटागन होता है उस शेप में होगा।
अब बात करते हैं साइक्लो एल्काइंस की। तो साइक्लो एल्काइन भी अनसैचुरेटेड Cyclic Hydrocarbon है, जिसमें कम से कम क्या होगा, एक ट्रिपल बॉन्ड होगा between the carbon atoms. For example cyclobutane, sorry cyclobutyne, cyclopentyne. तो साइक्लोब्यूटाइन का फॉर्मूला है सी फोर एच फोर और साइक्लोपेंटाइन का सी फाइव एच सिक्स। तो आप स्टूडेंट राइट साइड पे देख सकते हो मैंने साइक्लोब्यूटाइन का फॉर्म ये स्ट्रक्चर ड्रॉ किया हुआ है। दो कार्बन एटम है, उनमें ट्रिपल बॉन्ड बना दिए, क्योंकि ये इसमें एक ट्रिपल बॉन्ड आता है तो वो कार्बन कार्बन के बीच में एक ट्रिपल बॉन्ड बना दिए। और हाइड्रोजन हमारे पास छः हैं, सॉरी इसमें हाइड्रोजन हमारे पास चार हैं, तो जो तीसरा और चौथा कार्बन एटम है उनमें दो दो हाइड्रोजन को मिल रहे हैं। ये स्टूडेंट जो नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम इनको कार्बन को मिल रहे हैं, ये अकॉर्डिंग टू द बॉन्ड्स मिल रहे हैं। कार्बन के आप देखो हर कार्बन के चार बॉन्ड पूरे होने चाहिए। ऊपर जो दो कार्बन एटम उन्हें तीन तीन बॉन्ड लगे हैं और चौथा नीचे आ रहा है, उन दोनों का हो गए चार बॉन्ड पूरे। जो नीचे वाले कार्बन एटम है, दो हाइड्रोजन के साथ उसने बॉन्ड बनाया, एक ऊपर वाले कार्बन के साथ बनाया और एक राइट साइड के साथ बनाया, कार्बन के साथ बनाया, तो इसके भी चार बॉन्ड पूरे हो गए। और जो राइट साइड वाला कार्बन है उसने दो बॉन्ड जो है वो हाइड्रोजन के साथ बनाए हैं, एक ऊपर वाले कार्बन के साथ बनाया और एक लेफ्ट साइड वाले कार्बन के साथ बनाए। इस तरह से उसके भी चार बॉन्ड पूरे हो गए हैं। अब स्टूडेंट बात करते हैं, नेक्स्ट आ गया हमारे पास aromatic hydrocarbon. The hydrocarbons और their derivatives containing one or more benzene rings in their molecules are called aromatic hydrocarbon. तो स्टूडेंट Aromatic hydrocarbon क्या होते हैं? द हाइड्रोकार्बन या फिर उनके डेरिवेटिव, डेरिवेटिव होते हैं वो जो उनसे ड्राइव होते हैं, उनमें अगर एक या एक से ज़्यादा बेंजीन रिंग होती है उसके मॉलिक्यूल में, उन्हें हम बोलते हैं Aromatic hydrocarbon. तो फॉर एग्जांपल के तौर पर बेंजीन जो है वो सबसे सिंपलेस्ट Aromatic hydrocarbon है, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी सिक्स एच सिक्स। तो इसमें क्या होता है स्टूडेंट, तीन ऑल्टरनेट सिंगल बॉन्ड्स होते हैं और तीन ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड्स होते हैं बिटवीन द कार्बन एटम्स। तो स्टूडेंट जो ऑल्टरनेट है, ऑल्टरनेट का मतलब होता है एक छोड़कर एक। तो इसमें टोटल बॉन्ड कार्बन जो है वो सिक्स है, उनमें तीन डबल बॉन्ड बन रहे हैं एक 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 छोड़कर, और तीन सिंगल बॉन्ड बन रहे हैं एक एक छोड़कर। तो आप स्टूडेंट इसका स्ट्रक्चर दे सकते हो बेंजीन का। बेंजीन के स्टूडेंट मैंने दो स्ट्रक्चर बनाए, एक तो स्ट्रक्चर बनाया, दूसरा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाया राइट साइड वाला। अगर आपको स्ट्रक्चर बनाना आ जाए तो राइट इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना बिल्कुल ईजी हो जाता है। तो बेंजीन की जो शेप है स्टूडेंट वो भी हेक्सागन की तरह ही है, सिर्फ डिफरेंस ये है कि इसमें कार्बन सिक्स है तो हाइड्रोजन भी सिक्स होते हैं, जबकि साइक्लोहेक्सेन में कार्बन सिक्स होंगे तो हाइड्रोजन ट्वेल्व होते हैं, डबल होते हैं। बाकी उनमें सिंगल सिंगल बॉन्ड है सभी कार्बन एटम के बीच में, इसमें कार्बन एटम के बीच में डबल डबल बॉन्ड है। ये डबल डबल बॉन्ड इसलिए आ रहे हैं to satisfy the valency of carbon, क्योंकि हर कार्बन ने अपने चार बॉन्ड पूरे करने हैं। तो इसमें हाइड्रोजन कम होने की वजह से ऑल्टरनेट में कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आएगा, तो जिससे कार्बन की वैलेंसी जो है वो पूरी सेटिस्फाइड हो जाएगी। तो हर कार्बन एटम ने चार बॉन्ड अपने पूरे करने होते हैं, आप काउंट कर सकते हो। सबसे पहले टॉप से चलते हैं।
जो टॉप वाला कार्बन है दो बॉन्ड उसने बनाए हैं राइट साइड वाले कार्बन के साथ, एक बनाया लेफ्ट साइड वाले कार्बन के साथ, हो गए तीन बॉन्ड। चौथा उसने बनाया हाइड्रोजन के साथ, हो गए चार बॉन्ड। जो लेफ्ट वाला कार्बन है उसने एक बॉन्ड बनाया हाइड्रोजन के साथ, एक ऊपर वाले कार्बन के साथ, हो गए दो, और दो बॉन्ड बनाए उसने नीचे वाले कार्बन के साथ, हो गए चार बॉन्ड। और जो नीचे वाला कार्बन है उसने दो बॉन्ड बनाए ऊपर वाले कार्बन के साथ, एक बनाया राइट साइड वाले हाइड्रोजन के साथ, तीन हो गए, एक बनाया नीचे वाले कार्बन, हो गए चार बॉन्ड। जो नीचे वाला कार्बन है उसने एक बॉन्ड हाइड्रोजन के साथ बनाया, एक बॉन्ड उसने लेफ्ट वाले कार्बन के साथ बनाया और दो राइट साइड वाले कार्बन के साथ बनाया, तो इसके भी चार बॉन्ड हो गए पूरे। अब जो राइट साइड वाला कार्बन है उसने दो बॉन्ड बनाए नीचे वाले कार्बन के साथ, एक बनाया ऊपर वाले कार्बन के साथ, तीन, एक बनाया हाइड्रोजन के साथ, उसके भी चार बॉन्ड पूरे हो गए। अब जो राइट साइड वाला ऊपर वाला कार्बन है उसने दो बॉन्ड बनाए हैं टॉप वाले कार्बन के साथ, एक बनाया नीचे वाले कार्बन के साथ और एक बनाया राइट साइड वाले हाइड्रोजन के साथ, तो उसके भी चार बॉन्ड पूरे हो गए। तो स्टूडेंट अगर आपको स्ट्रक्चर समझ आ गया तो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनना बिल्कुल ही सिंपल है। एक बॉन्ड को आपने दो इलेक्ट्रॉन के साथ कन्वर्ट कर देना है, जहाँ पे डबल बॉन्ड है वहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, जहाँ पे सिंगल बॉन्ड है वहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। तो आज के वीडियो में स्टूडेंट इतना ही। Thank you for watching this video. तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में।